नमस्काल यूज एटिन इंडिया का नमबर वान शो साजिश देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ वारे का थाको शुरुवात इस वक्त की बहुत बड़ी खबर आपको बता दें इसरेल से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है गाजम में हुई छाप इमारे में इस इसरेली सेना ने तीन बंदकों को गोली मार दी है दावा ये क्या जा रहा है इसरेली सेना ने कबूल किया है कि गलती से तीन बंदकों की फाइरिंग में मौत हो गई है इसरेली सेना ने बयान्दी जारी किया है कि हम अपनी गलती स्विकार करते हैं तीन बंदकों की मौत के तो पिधान मंत्री नेतन याओ की मुश्किल ये हो गई है कि उन्हें बंधकों को भी छुडाना है और यूद विराम भी नहीं करना है इस बीच इस वेल अमास यूद को लेकर आलोचना जेल रामेरिका डैमज कंट्रोल में उतराया योतम हैं उन्ट 28 वर्ष समेर अल तलालका उन्ट 25 वर्ष अलोण शम्रिच उन्ट 26 वर्ष तीनों योख हमास के आतंकवादी नहीं है फिलिस्तीनी नहीं है बलकि इस्रैली है इस्रैल की सेना ने अपने ही तीन नागरवों को गोली मार दे क्यूं कहां और कब की डीटेल आपकी स्क्रीन पर है हम इस घटना के जमेदारी लेते हैं घाजा सिटी के शेजया इलाके में एक ग्राउंट ओपरेशन के दोरान सैनिकों को लगा कि ये लोग उनके लिए खबर है गोली मारने के बाद जब शवों के बास पहुँचे तो मारे गए लोगों की पहचान के बारे में संती हुआ बाद में बता चला कि वो इजरेल के ही नागरे मतलब शूप हुए इसरेली डिफेन्स फोर्स की खलत पहचान के चलते की गई फाइरिंग में इसरेल के तीनों युवकों की मौट होई है इन तीनों यूखों का साथ अक्टूबर को हमास के हमले के दौरान इसरेल से अपहरण कर लिया गया था शोसाया में जब इसरेल सेना ने फारिंग करने शुरू की तो इसरेल के ही तीनों बंधक चपेट में आ गए और मारे गए अब आलम ये है कि इसरेल में हंगामा खड़ा हो गया है इसरेल की राजधानी तेल अवीब में हंगामा पसरा है नाराज लोगों ने तेल अवीब में इसरेली सेना के हेटकौर्टर्स के बाहर प्रदर्शन किया है लोग हाथों में बंधकों की तस्वीर लिए और दिल में दर्द लिए अपनों को जल्दी से जल्दी छोड़ाने के लिए प्रदर्शन कर रहे है क्यों? क्योंकि इसरेली डिफेंस फोर्स यानि आईडियाफ से हो गई है बड़ी चूँ इस्रैली डिफेंस फोर्स जमीन पर गाजा को जला रहा है इंच दर इंच हमास के लड़ाकों की तलाश कर रहा है जो मिलकर उन्हें ठिकाने लगा रहा है लेकिन इसी दोरान एक ऐसी घटना हुई है जिससे पूरा इस्रैल बेनम नेतनियाहु के खिलाफ देखने लगा है इस घटना के बाद देल अवीब से लेकर वाशिंटन तक हाय तौबा मची है क्योंकि इस्रैली डिफेंस फोर्स ने एक हमले में तीन बंदकों को मार डाला है हमास की कैद में छटपटाते बंदकों को हमास की नहीं इस्रैली सेना की ही गोली लगी है इस घटना के बाद इस्रैल में मातम पस रहा है अमेरिका ने कहा है बहुत दोख़द हुआ युद में गालती होना सामान ने घटना है लेकिन तीन बंदकों के मारे जाने से इस्रैल की जनता गुस्से में देख रही है साथ अक्टूबर को हमास ने इस्रैल के 240 लोगों को बंदक बना लिया था युद विराम के दौरान हमास ने 105 बंदकों को छोड़ा इसके बाद कहा गया कि हमास के कबजे में अभी भी 137 बंदक बचे हुए है जिसे छोड़ाया जाना है अब खबर आ रही है कि बंदकों में से तीन को इस्रैली सेना नहीं घलती से मार डाला बंदक संकर बेनमिन नेतन्याहू के लिए सबसे बड़ी समस्या बन गया है बेनमिन नेतन्याहू देश वेदेश से इस दबाव में है कि आम फिलिस्तीनियों के हत्या से इस्रैल को बचना चाहिए लेकिन समस्या यह है कि युद्ध और बंदकों की रहाई एक साथ नहीं हो सकती इसलिए हमास युद्विराम चाहता है और इस्रैल इस युद्विराम के लिए राजी नहीं है इस बीच बंदकों की जान हमास की बंदूग की गोली में अटकी है बेनमीन नेतन्याहू के लिए इतना ही नहीं एक और ताजा मुश्किल आख़डी होई है अमेरिका की राष्टपती जो बाइटन राष्टपती बाइटन ने इस्रेल को जो मश्विरा दिया है उसे आपको भी बहुत ध्यान से सुनना और समझना चाहिए अमेरिका की ये चिंता इसलिए है क्योंकि अमेरिका के संग के कारण ही इसरेल पूरे अरब वर्ल को चैलेंज करते हुए गाजा में बंबारी कर रहा है बड़ी संख्या में फिलिस्तीनी मारे जा रही है महिलाओं और बच्चों की मौत देखकर दुनिया का कलेजा मूग दो आ रहा है अमेरिका अब इस युद में खुद को अलग खड़ा दिखाना चाहता है इसरेल का साथ हर कदम पर देने वाले अमेरिका ने दो टोग क्लियर कर दिया है कि इसरेल को चुनिंडा ठिकानों पर हमले करने चाहिए आतंक वादियों को चुन-चुन कर मारना चाहिए लेकिन उस दोरान नागरिकों की मौत नहीं होनी चाहिए इतनी कैटेगरी वाला हमला युद में नहीं होता लेकिन कूटनीती में होता है अमेरिका यही कर रहा है युद खत्म करने की इतनी जल्दी अमेरिका को होती तो ना लाल सागर में और ना ही भूमदे सागर में अमेरिकी युद पूत पैरा दे रहे होते अमेरिका संयुक्त राश में युद विराम के खिलाफ वीटो नहीं करता अमेरिका इस्रेयल को बेहद सस्ते और हर सम्माव हथियार सप्लाई नहीं कर लिए लिहाज़ा आम फिलिस्तिनियों की मौत पर बाइडन के आंसु घर्याली है जिनका जमीनी जुद से कोई सरोकार नहीं अमेरिका कल भी इस्रेयल के साथ था आज भी है और कल भी रहेगा इसकी गैरंटी है क्यों अमेरिका की क्या मजबूरी है इसे विस्तार से आगे बताएंगे अभी इस्रेयल के नागरिकों के एक और प्रदर्शन की तस्वीरे देखे इन लोगों की मांग है कि युद्विराम ततकाल लागू हो युद्शोरो होने के बाद से ही अब तक इस्रेयल के हमले में घाजा में कम से कम 18,700 फिलिस्तीनियों की मौत होई है जिसमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल है खायलों की संख्या 51,000 के गरीब है सिर्फ 24 घंटे में इस्रेयल ने हमास के 10 और लड़ाखों को मारने का दाबा किया है वहीं हमास के हमले में 1400 इस्रेयली मारे गए है इस्रेयल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतनियाहू को अमेरिका की नई सला सुने I don't think that we can necessarily make some sort of broad judgment about the specific circumstances here and what that says about the ability for them to be more surgical and more precise I would add that when they went into North Gaza, they went in with a much smaller footprint and they were able to conduct smaller scale, smaller unit operations than what they had originally planned to do अमेरिका क्या चाहता है? युद्ध की दशा और दिशा पर उसका कोई असर नहीं देख रहा इस्रेयल और हमास के बीच शांती की कोई गुंजाइश नजर नहीं आ रही इस्रेयली सेना के विमान लगातार हमास के नियंतरण वाले गाजा पट्टी में बम बरसा रही है युद्ध की वज़े से मासूमों को जान गवानी पड़ रही है संयुक्त राश्ट में फिलिस्तीन के मिशन ने कहा है कि इस्रेयल को अपने अवैद व्योहार को लेकर नतीजे भुगतने का डर रही है मिशन ने सुरक्षा परिशद से कहा है कि इस्रेयल के खिलाफ कारिवाई की जाए इसका कहना है कि युद्ध विराम की मांग के बाद भी इसरेल अंतराश्रिय कानून तोड़कर काम कर रहा है अमेरिका के NSA जैक सुलिवन ने फिलिस्तीनी अथोर्टी के राश्रोबती महमूद अब्बास से बात की है इस दोरान घाजा में लोगों को भेजी जाने वाली मानवीय मदद को बढ़ाने पर चर्चा हुई है इस मुलाकात में आम नागरिकों की सुरक्षा को बढ़ाने पर भी जोर दिया गया लेकिन इस जोर का नतीजा निकलता नहीं दिख रहा है विश्रो स्वास्ति संगठन ने घाजा के हेल्थ सेस्टम के बरबाद होने पर चिंता जदाई है घाजा में 36 अस्पताल थे जिन में से सिर्फ 11 ही कुछ हद तक काम कर रहे है इन अस्पतालों में 50,000 से जादा घालों का इलाज चल रहा है साथ अक्टूबर से अब तक इस्रेल ने घाजा में 22,000 से जादा ठिकानों पर बंबारी की है इसकी वज़ा से 19,000,000 फिलिस्तिनी बेखर हो गए है जो घाजा के अबादी का 85,000 फीस्दी हिस्सा है बेखर होए लोगों को सर्दी और बारिश जैसे बुरे हालातों का सामना करना पड़ रहा है संयोक्त राश्टू से लेकर पूरे अरब वर्ल्ड में एक भी देश ऐसा नहीं निकला जो इस्रेल को आम फिलिस्तिनीों के किलिंग से रोक सके हलाकि किलिंग रोकना तो दूर इरान जैसे देश ने तो हमास का साथ देने से ही इंकार कर दिया लेबनान के हेजबुल्ला के हमले और यमन से हूथी विद्रोहियों के हमले इस्रेल युद में एक डिगरी भर का फर्क नहीं ला सकते कहा जा रहा है कि घाजा में हमास के लड़ाकों की संख्याज ज्यादा से ज्यादा होगी तो चालीस हजार होगी लेकिन मौत और मातम पूरा घाजा भूग रहा है इस बीच इरान से एक ब्रेकिंग डियूज आई है यह ऐसी कबर है जिसने इस्यान में तहलव मचा दिया है इरान ने अपने यहाँ इस्याद की कूफिया ऐजेंसी मौत एक major एजन्ट येडिंट को खासी दे दिये और इरान ने ये धमकी भी दी है कि अगर इस्वेल ने गाज़ा पर हमले बंद नहीं किये तो बहुत बड़ा धिमाका होगा अगर इरान ने ये धमाका कर दिया तो उसकी मचाई हुई तबाही के आगे गाज़ा की बरबादी भी बौनी साबित होगी मरने वालों की तदाद हजारों में नहीं लाखों में पहुंच सकती है लेकिन सवाल ये है कि क्या इरान ने परमानू बंबना लिया है ये धमाके तो बहुत छोटे हैं बड़ी फिल्म का छोटा सा ट्रेलर है असली धमाका तो अब होने वाला है और धमाका करेगा इरान इरान में अगर बंब फोड़ा तो वो दुनिया का आखरी बंब धमाका भी साबित हो सकता है क्योंकि वो ऐसा ब्लास्ट होगा जो पूरी दुनिया की चीथड़े उड़ा देगा ऐसा ब्लास्ट जिससे बचना नामुम्किन होगा डर है कि एरान सीधा परमानू बंब फोड़ेगा और वो परमानू बंब का टाइमर सेट कर चुका है एरान घुसे में हैं बहुत घुसे में हैं घुसे में उसने अपने दोस्ट चीन से फोन पर बात की और साफ साफ कह दिया है कि इसराईल ने गाजा में अब हद पार कर दी है उसने एरान के सबर का बांद तोड़ दिया है इस लिया बहुत बड़ा बलास्ट होगा दर हमायत अस बस बस अदामाती अन्जाम दाने मीशे और अगर इन वज़ियत अदाम मेदागा कने हर आन अमकान ये इक इन्फजार गेर गाबल पीशवीनी और गेर गाबल कंट्रोल दर मन्तके वजूद दाने इन चीज़ इस ताम्पकाईगा ता अमरुस दर्क नकरदें इरान की विदेश मंत्री ने अपने बयान में धमाके शब्द का इस्तमाल किया और पूरी दुनिया में तेहल का मच गया अमेरिका से लेकर ब्रिटन और ट्रांस जैसे तमाम पश्चमी देश खौफ से भर गए हैं सब सूच में पड़े हैं कि एरान किस धमाके की बात कर रहा है आखिर उसके दिमाग में क्या साज़िश चल रही है डर जताया जा रहा है कि कहीं एरान ने परमानु बम तो नहीं बना लिया एरान करीब दो दशक से चोरी छिपे परमानु बम बना रहा है मगर ये बात वो मानता नहीं वो कहता है कि उसके नूकलिर प्रॉग्राम का हथ्यारों से कोई लेना देना नहीं उसका परमानु कारिकरम एकदम शांती पूर्ण है मगर कριीब 6 साल पहले इस्राइल ने बाकाइदा सबूतों के आधार पर एरान के परमाणू कारेकरम का भंडा फोड़ दिया था एक किताब में दावा किया गया है कि 2018 में इसराइल की खफ़या एजनसी मुसाद के एजन्ट चुपके से एरान की राजधानी तहरान के पास एक खफ़या ठिकाने में घुस गए थी वहाँ उन्होंने हजारों की दादाद में ऐसे टॉप सीक्रेट फाइलें चुरा ली थी जिनमें इरान के परमाणू बंबनाने के कारेकरम का पूरा का पूरा कच्चा चथा था इसी साल मई में अमेरिका की न्यूज एजेंसी एसोसियेटेड ड्रेस ने एक रिपोर्ट च्छापी थी जिसमें दावा किया गया था कि एरान ने अपना एक परमाणू ब्लांट जमीन के इतने अंदर बनाया हुआ है कि अमेरिका की मिजाईलें भी उसे भेद नहीं सकती जमीन में 260 से 328 फीट तक गहरी सुरंगे ये गहराई इतनी ज्यादा है कि माना जा रहा है कि अमेरिका के बम भी इरान की सुरंगों का कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे ये रप के भी कई देशों के इंटेलिजन्स रिपोर्ट कहती है कि इरान परमानू बम बनाने के इतने करीब पहुंच चुका है कि वो बहुत जल अपना पहला परमानू बम टेस्ट भी कर सकता है इरान की परमानू बम बनाने के लिए इतना यूरेनियम जुटा चुका है कि महज 12 दिन में परमानू बम बना डालेगा ये दावे डराबने है क्योंकि जब से हमास ने इसराइल में घुसकर हमला किया है तब से इरान के न्यूकलियर प्रोग्राम से पूरी दुनिया का ध्यान हटा हुआ है इरान के जिस परमानू कारेकरम से अंतराश्ट्री मीडिया की नजरे नहीं हटती थी वो युद्की रिपोर्टिंग में लगा है इरान के परमानू कारेकरम पर गिद्ध की तरह नजरे गड़ाए बैठे अमेरिका और इसराइल जंग में उलजे हुए है रक्षा विशेशग्यों का कहना है कि एरान इसी बात का पाइदा उठाकर चोरी छिपे धड़ले से परमानू बम बनाने में लगा है सवाल ये है कि क्या साथ अक्टूबर को हमास से इसराहिल पर हमला करवाना एरान की सोची समझी साज़िश का हिस्सा था ताकि वो पश्चमी देशों का ध्यान हवास में भटका कर आराम से अपना परमानू बम बना सके क्या बीते दो महीने से इरान परमानू युद्ध की प्लैनिंग कर रहा है इरान ने यूहीं तो धमाके की धंकी नहीं दी होगी जरूर उसके हत्यारों के जखीरे में प्रमास्त्र आ गया है इरान की धंकी का मतलब है पत्थर की लकी अब वो दोबारा नहीं चेताएगा बलकि सीधा अटाक करेगा इरान के विदेश मंत्रे ने फोन पर चीन के विदेश मंत्री से ये भी कहा कि गाजा की जंग पूरे पश्चिम एश्या में फैल चुकी है अभी तो बस लिबनान का हिजबुल्ला और यमन के हूथी वित्रोही हम आसके साथ खड़े हैं आगे चल कर कई और देश इस जंग में कूट जाएंगे ऐसे में अगर इसराइल ने अब भी हत्यार नहीं डाले तो फिर जंगों का ऐसा विस्वोट होगा जिसमें पूरा का पूरा पश्चिम एश्या तबाह हुजाएगा फोन पर चीन के विदेश मंतरी ने इरान के विदेश मंतरी को समझाया कि गाजा की जंग का सिर्फ एक ही समाधान है और वो ये है कि इसराइल के साथ फिलिस्तीन के लोगों को भी उनका देश दिलाया जाए मगर इरान इसराइल को खत्म करने की कसम खाये बैठा है वो पहले ही दो टूप कह चुका है कि पूरे फसाद की जड़ ही इसराइल है इसलिए जब इसराइल नक्षे से मिटेगा तब ही पूरी दुनिया में शान्ती आएगी इरान आर या पार के मूड में नजर आ रहा है अब तक उसने इसराइल के खात्मे की बस दुआ की है इसराइल को धमकियां दी हैं और हमास और हिस्बल्ला से उस पर हमले करवाएं मगर कभी इसराइल से जंग के मेदान में सीधे सीधे दो दो हात नहीं की ऐसे में अब अगर एरान युद्ध लड़ने उतरता है तो ये उसकी इसराइल से पहली और आखरी जंग भी साबित हो सकती है ये ऐसा युद्ध हो सकता है जो एरान या फिर इसराइल को मिट्ट में मिलाने के बाद ही खत्म होगा क्योंकि एरान के जंग में उतरने का मतलब होगा तीसरा विश्व युद्ध जिसमें एक खेमा होगा अमेरिका और इसराइल का और उनके खिलाफ खड़ी होगी उनके दुश्मनों की बहुत बड़ी टीम ऐसी टीम जिसमें एरान तो होगा ही उसके साथ होगा चीम और उन दो अमेरिका के पास 5224 परमानु बम है और उसके साथ ही इसराइल के पास 90 और इनके साथ खड़े रूस और चीन के पास परमानु हत्यारों का जखीरा है। अमेरिका के पास परमानु बम चलाने का पास हो गया तो तबाही मच जाएगी। इसमायल हानिया तुर्की में ही था। अमेरिका के मीडिया को दिये इंटर्व्यू में तुर्की के राष्ट्रपती के चीफ सेक्योरिटी एडवाइजर ने जो बयान दिया है। क्योंकि उन्होंने साथ अक्टूबर को हानिया के तुर्की में होने की बाद से इंकार नहीं किया है। अगर एक ख़बर पकी है तो ना सिर्फ इस्राइल बल्की अमेरिका और पूरे के पूरे लेटों के लिए बहुत बड़ा जटका है। लेकिन सवाल यह है कि क्या इस्राइल पर हमास के अटैक का मास्टर माइन तुर्की था। क्या साथ अक्टूबर को कतर नहीं तुर्की में बैठा था हमास का चीफ इस्माइल हानिया। क्या साथ अक्टूबर को तुर्की में बैठ कर इस्राइल में खून खराबे का ज़श्ट मना रहा था हानिया। क्या तुर्की की जमीन से रची गई थी इस्रेल पर हमास के हमले की साज़श क्या तुर्की की राश्रबदी एर्दोगान ने सुनाया था हमास को इस्रेल में कतले आम मचाने का फर्पान इन सवालों ने अमेरिका से लेकर ग्रिटर, फ्रांस और जर्मनी समेथ दुनिया के 31 देशों को हिला दिया है पूरे के पूरे नैटो में हरकंप मच गया है तुर्की ने एक बार फिर नैटो देशों का बलड प्रेशर बढ़ा दिया है नैटो को दोरकी वो विभीशन बनता दिखाई दे रहा है जो उनके 74 साल पुराने सैन्य गड़ बंधन की कब्र खोच सकता है तो क्या इस्रेयल की जंग नैटो के टुकड़े टुकड़े कर दीगे जिस नैटो की बुनियाद करीब दो साल से जारी यूपरेन की युद्ध में नहीं हिली उसकी वजूद पर महस दो महीने पहले शुरू होए गाजा की लड़ाई ने तलवार लड़का दी है और नैटो का सबसे बड़ा दुश्मन बन कर खड़ा हो गया है खुद नैटो का सदस से तुर्की इस जंग में खुल खुला हमास के साथ खड़ा है और इस्रेयल पर आग उगलने में लगा है अब खबर ये है कि अंतराश्टिय मीडिया में चल रही कुछ रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि 7 अक्टूबर के दिन जब हमास के करीब 3,000 लड़ाके इस्रेयल में घुसे थे उस दिन हमास का चीफ इसमाइल हानिया तुर्की में बैठा था जबकि अब तक ये माना जा रहा था कि हानिया कतर में चिपा हुआ है इस्रेयल पर हमले के दिन हानिया के तुर्की में होने की ख़वर को तब और हवा मिल गई जब अमेरिकी न्यूज चैनल CNN को दिये एक इंटरव्यू में तुर्की के राश्रबदी के चीफ सेक्योटी अडवाइजर ने इस बात से सीधे सीधे इंकार नहीं किया उन्होंने इंटरव्यू में कहां कि वो नहीं जानते कि 7 अक्टूबर कोहानिया कहा था हो सकता है वो तुर्की में हो मुद्दा ये नहीं है कि हमास के नेता किस वक्त कहा है मुद्दा ये है कि हम इस जन को कैसे रोके तुर्की के राजश्रपती के चीफ सेक्योर्टी एडवाइजर के इस बयान ने अमेरिका और नैटों के जिहन में तुर्की के खिलाफ काफी वक्त से बैदा शक को पुखता कर दिया क्योंकि हमास के नेता बेधड़क बिना किसी रोक डोक के तुर्की में जब जाए आ सकते हैं जब जाए वहां से जा सकते हैं तुर्की में उनके स्थाई ठिकाने हैं और खुद तुर्की के राजश्रपती के हमास के नेताओं के साथ नीजी रिष्टे हैं अभी जुलाई में ही इसमाइल हानिया इस्तांबुल में तुर्की के राश्रपती से भी मिला था इसलिए कुछ दिन पहले खबर आई थी कि इसरेल की खुफिया एजनसी मुसाद और सुरक्षा एजनसी शन बेड हमास के निताओं को मौत इधात कुदारने की प्लानिक में है फिर चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में क्यों न चिपने इस पर तुर्की के राश्रपती ने इसरेल को सीधी धमकी दे दी थी कि अगर तुर्की की जमीन पर हमास के निताओं को एक खरोच भी आई तो इस्रेल को एक बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़े तुर्की विसे है तो नाटो का सदस लेकिन नाटो के बाकी दोसों से उसकी कुछ खास नहीं पड़ती है यहां तक की नाटो की अगवाई करने वाले अमेरिका तक को आँख दिखाता है और उनकी बात नहीं मानता है यहां तक की जर्मनी से भी तुर्की के अच्छे रिस्ते नहीं है और ग्रीस से तो उसकी जंग होते होते बची हो न्याट्ो देश जो रास्ता पकड़ते हैं, तुर्की उससे बिल्कुल उल्टी चाल चलता है योक्रेन के युद में भी तुर्की ने यही किया, न्याटो देशों ने रूस पर प्रतिवंद लगाए मगर तुर्की में रूस पर प्रतिवंग लगाना तो धूर, तुर्की के राश्रपती ने पुतिन से रिष्टे भी नहीं तोड़े और रूस से गैस खरीदनी भी जारी रखी, अब गाजा की जंग में भी तुर्की का स्टैंड नैटो के स्टैंड से बिलकुल अलग है इस्रेल पर हमला होते ही अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटन और जर्मनी जैसे बड़े बड़े नैटो देश हमास पर बुरी तरह भड़क गए थे बिनाव वक्त गबाएं उन्होंने इस्रेल से हमदर्दी चताई और इस लड़ाई में उसके पीछे खड़े हो गए हमले के चंद दिन के अंदर अमेरिका के बाइटन, फ्रांस के एमैन्वल मैकरू, ब्रिटन के रिशी सोना और जर्मनी के उलाव शॉल्स इस्रेल का साथ देने उसका होसला बढ़ाने के लिए सीधा इस्रेल पहुंचे और हमास को मिटी में मिलाने की गसम खाली मगर तुर्की के राशबदे रेजिब टाइप एर्दुआन ने तो इस्रेल को ही आतंग की देश बता दिया है वो इस्रेल पर तमतमाय हुए हैं, इस्रेल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतनियाहू को गाजा का कसाई बुला रहे है एर्दुआन तो यहां तक क्या चुके हैं कि नेतनियाहू ने गाजा में जिस बेरहमी से मासूम लोगों को मौत के घाट उता रहा है उसके लिए इंटरनाशनल क्रिमिनल कोर्ट में उन पर युद्ध अपराद का मुकत्मा चलेगा तुर्की और इस्रेल के कोटनेतिक रिष्टों में पहले से ही खटास थी और घाजा की जंग ने दोनों देशों के बीच किखाई को और गहरा कर दिया है अमेरिका ने हमास को आतंकी संगठन गोशित किया हुआ है मगर हमास तुर्की का दोस्त है दूनों के रिष्टे बरसों पुराने है तुर्की में मुस्लिम आबादी बहुत संक्यक है और फिलिस्तीन भी अरब मुस्लिम है और खुद तुर्की के राश्रबती एर्दुआन तो फिलिस्तीन के कट्टर समर्थन किया है। का जबरदस्त दबाव बनाने में लगा है। तुर्की केता है कि वो हमास के नेताओं से इसली बातचित करता है क्योंकि वो जंग रुकुमाना चाहता है और शांती चाहता है। यहां तक कि जब अमेरिका के राश्रबती वाइडन और एगरोदान की फोन पर बात हुई तो एगरोदान ने उन पर ही गाजा की जंग रुकुमाने का दवाव डाल दिया। तुर्की के इन ही देवरों ने अमेरिका और नैटो के सिर में दर्द किया हुआ है। इसलिए सवाल ये है कि फिर भी अमेरिका तुर्की के आगे बेबस क्यों है? क्यों वो तुर्की के नकरे से रहा है? तो ये बात है कि अमेरिका और नैटो का तुर्की के बेना घुजाराने और तुर्की उनकी इस मर्भूरी का फाइदा उठाने में लगा है। दुनिया के नक्षे पर तुर्की की लोकेशन उसकी बहुत बड़ी ताकत है। तुर्की नैटो देशों के दक्षिक पूर्वी बॉर्डर पर है। और तुर्की नैटो के लिए जमीन पर और समंदर में भी अड़े मोहिया करा सकता है। ऐसे में नैटो और अमेरिका तुर्की जैसे देश को खोने का खत्रा नहीं उठा सकते। क्योंकि उनके रूस और चीन जैसे सबसे बड़े दुश्मन तुर्की को अपने खेमे में लेने के लिए तयार करें। 13 दिसंबर को संसत की सुरक्षा में चूप का मामला बेक राजलितिक मामला बनता जा रहा है। रहुल गांधी ने स्मुद्धे पर एक ऐसा बयान दे दिया है जिसके बाद बीजेपी ने उनको टार्गेट पर ले लिया है। रहुल गांधी ने संसत की सुरक्षा में हुई चूप के पीछे वेरोजगारी को वज़ा बताया है। बीजेपी ने रहुल गांधी के बयान के निंदा की है। गांधी पर लगाये जा रहा है। आखिर ललित ज्जां के पीछे असली चेहरा कौन है? क्या इस असल चेहरे का राज भी जले हुए मोबाइल में ही है? आखिर नीलम, अमोल, मनुरंजन और सागर को संसत के अंदर जाकर हंगामा खड़ा करने और संसत का सुरक्षा चक्र तोरने के लिए किस ने प्रेरित किया? क्या इसकी भी पूरी जानकारी जले हुए मोबाइलों में ही है? अगर कई महीनों से संसत के अंदर उपद्रो करने की ये साजश रची जा रही थी, तो इसका मतलब साफ है कि इन सभी मोरों के पीछे कोई ना कोई बड़ा चेहराज जरूर है क्योंकि संसत के अंदर घुसकर स्मोग स्प्रे का इस्तेमाल कर पूरे देश को हैरान करने की इतनी बड़ी साजश किसी संगठन के आम कार्यकर्था के बस की बात नहीं है एक तरफ जहां दिल्ले पुलिस गिरपतार आरोपियों से सच उगलवाने में लगी है तो वहीं इस मामले के माश्टरमाइन ललित की पूरी कुंडिली भी खंगा ली जा रही है यही नहीं इस मामले पर अब जमकर राजनीती भी शुरू हो गई है राहुल गांधी और बीजेपी के बीच अब ये मुद्दा सिर्फ संसद की सुरक्षा में चूक या शान्ती विवस्था को भंग करने या अशान्ती पैदा करने का ही नहीं है ये सिर्फ संसद में उपद्रों का मुद्दा नहीं है अब राहुल गांधी इसे एक राजनितिक मुद्दा बनाने की कुशिश कर रहे हैं और अब ये सवाल उटना भी लाजबी है कि क्या इस राजनितिक मुद्दे को कॉंग्रेस पार्टी भविश्य में इस्तिमाल करना चाहती है आखिर क्या है राहुल गांधी का वो बयान जिस पर बीजेपी का विरोध शुरू हो गया है बीजेपी की तरफ से राहुल गांधी पर क्या पलटवार किया गया है ये सारी बयान आपको सिलसेलेवार आगे दिखाने वाले हैं लेकिन सबसे पहले बात करेंगे महेश की क्यों है ये महेश और क्यूं इसकी गिरफतारी को बहुत ज्यादा एहम माना जा रहा है इस पर पहले बात करेंगे महेश की लोकेशन राजस्थान के नागोर में पाई गई थी और इस संसत कांड में महेश का रोल संसत कांड को अंजाम देने वाले सभी उपाद्रवियों के लिए रहने का इंतसाम करना था मामले को आगे विस्तार से समझने के लिए एक बर फिर पूरी घटना को समझना पड़ेगा दरसल 13 दिसंबर को सागर और मनरंजन नाम के दो आरोपी संसत के अंदर भुज गये थे और संसत में दर्शक दीरगा से लोग सभा संसतों के फ्लोर की तरफ पूट कर सीटों पर चड़ गये थे उसी वक्त संसत के बाहर भी स्मोक स्प्रे छोड़ा जा रहा था यानि उस वक्त 13 दिसंबर को दो लोग संसत के अंदर उपत्रों मचा रहे थे सागर और मनुरंजन और तीन लोग संसत के बाहर मौजूद थे नीलम, अमोल, शिंदे और ललिध जा अब बड़ी बात ये है कि बेहत शातिर ललिध जा मौके से फरार हो गया था और वो सागर, मनुरंजन, नीलम और अमोल, शिंदे के मौबाईल लेकर फरार हुआ था पूछताज से पता चला है कि ललिध जा ने इन चारों ही मौबाईलों को राजस्थान ले जा कर जला दिया है जैसा कि आरोपी दावा कर रहे हैं कि ये मामला साधारन विरोध प्रदर्शन का है तो आखिर मौबाईलों को जला कर ललिध जा और ये चारों आरोपी क्या चुपाना चाहते थे दरसल मौबाईल में ही इस पूरे मामले के बड़े राज चुपे हो सकते हैं और अब नश्ट हुए मौबाईलों के टोकणों से क्या कोई मदद मिल सकती है ये भी बड़ा सवाल है सवाल ये उड़ता है कि क्या मौबाईल में कुछ समवेधन शील दस्तावेज थे जिसकी वज़े से मौबाईल को जलाया गया क्या मौबाईल में कुछ कॉल, रेकॉर्डिंग्स या कोई डीटेल सबूत मौचूद था जिसकी मदद से पूरे केस में मास्टर माइंड तक पहुँचा जा सकता है या कोई ऐसी जानकारी जो उस बड़ी मचली तक जाच एजेंसियों को पहुँचा सकती है इतना ही नहीं महेश वही शक्स है जिसने इस पूरे मामने के मास्टर माइंड कहे जा रहे है लले ज्जा के साथ मिलकर संसतकार नारोपियों के मुबाईल भी नश्ट कर दिये है इस फैन पेज का एडबिन कौन था? इसकी तलाश पुलिस कर रही है लेकिन क्या इसी फैन पेज के माध्यम से लोगों को जोड कर उपद्रों की साजिश रची गए? ये बड़ा सवाल है इतना ही नहीं दिल्ली पुलिस को कुछ सोशल मीडिया एप में ऐसे चैट भी मिले है जिसमे की क्रांती करने के दावे किये जा रही है? क्या इस तरह की कथे क्रांती से देश में हिंसा या उपद्रों पैदा करने की कोई साजिश थी? ये जाच का विशह है संसत के अंदर उपद्रों करने की पूरी साजिश बहुत गंभीर है लेकिन राहूल कांधी ने इस पर भी अपना एक अलग राजनितिक नजर्या बना रखा है राहूल कांधी को लगता है कि देश में विरूसगारी बहुत बढ़ गई है और इसलिए संसत की सुरक्षा में चूप हो गए क्या राहूल कांधी ने सुरक्षा से जोड़े कांभीर मामले को अपने इस बयान से हलका कर दिया है यह बड़ा सवाल है पहले राहूल कांधी का बयान सुनी फिर दिखाते हैं कि बीजेपी ने इस पर क्या पलटवार किया है सुरक्षा ब्रीच हुई है वो है बट क्यूं हुई जो देश में सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी का मुद्दा जो पूरे देश में उबल रहा है मोधी जी की पॉलिसीज के कारण हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है तो ब्रीच जरूर हुई है बट इसके पीछे कारण बेरोजगारी है और महंगाई है वो एक ऐसे युवा नेता है जो कई-कई चीजें कह जाते हैं पार्लिमेंट में उनकी पार्टी के साथ जुड़े वे कुछ लोग उनकी विचारधारा के साथ जुड़े वे कुछ लोगों ने चलांग मारी है और वो कहते हैं इसका कारण अनिम्प्लॉइमेंट है अब ऐसे किसका कारण क्या होता है इसमें मैं क्या करूँ राहुल गांधी के बाद बीजेपी की दरब से इस पर एक प्रेस कौन्फरेंस की गए जिस पर राहुल गांधी से कई कठिन सवाल पूछे गए हैं तो मैं राहुल गांधी से पूछना चाता हूँ 11 एप्रेल 1974 आफी की परिवार की सरकार थी दो पिस्टॉल लेकर एक बंग जैसी सामगरी लेकर कुछ लोग अंदर चले गए थे पार्लिमेंट की ही सी पब्लिक गालेरी में क्या आप मानते हैं आप सुविकारते हैं कि ये उस समय की सरकार की बेरोजगारी और महेंगाई की वज़े से उतर हो चले गए थे 26 जुलाई 1974 मतलब कुछ ही महीने बाद एक व्यक्ति खंजर के साथ घुच जाता है पब्लिक गालेरी में कि रहुल गांदी सुविकार रहें कि उस समय की सरकार की जो बेरोजगारी और महेंगाई की दर थी वो चरम पर थी तो इसी लिए खंजर लेकर कोई घुच गया था अगर इस पूरे मामले पर घौर करें तो एक बात बिलकुल साफ नजर आती है कि ये आरोपी कहीं ना कहीं एक खास विचारधारा से जुड़े हुए नजर आते हैं ये एक ऐसी विचारधारा है जो देश के अंदर बीजे पी का कट्टर विरोध करती है संसद के बाहर स्मोक स्प्रे के जरिये विरोध करने वाली नीलम नाम की महिला से जोड़े ऐसे कई खुला से हुए हैं जो ये साबित करते हैं कि ये लोग खास संगतनों के सक्रिया कार्य करता नजर आते हैं नीलम का एक ऐसा बयान भी सोशल मीडिया पर वारल है जिसमें वो सरकार का विरोध कर रही है अब दिल्ली पुलिस ये पता लगाना चाहती है कि क्या नीलम किसी संगता है गठन के एक सक्रिय कार्य करता है या फिर शरमपंथी विचार धारा से भी प्रभावित है नीलम के और कई वीडियो वारल है जिसमें कि वो किसानों के विरोध प्रदर्शन में भी नजर आ रही है पूरे मामले में सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर 13 दिसम्बर को ही संसद में उब्दरव करने के लिए दिन क्यों चुना गया अगर इन लोगों को सिर्फ विरोध प्रदर्शन ही करना था तो ये लोग किसी और तारीख को भी चुन सकते थे लेकिन 13 दिसम्बर को ही विरोध प्रदर्शन की तारीख के रूप में चुनना देश के खिलाब किसी बड़ी साजिश का संकेत भी करता है कि जैसे ही इन पर्पेटर्टर्श के तार, इन पार्लिमेंट सिक्योरिटी के ब्रीच करने वाले इंट्रूडर्र्स के तार जैसे ही कॉंग्रस पार्टी और कॉंग्रस पार्टी समर्थित कुछ उग्रवादी राडिकलाईस वामपन्थी संगठनों से जुड़ते जा रहे हैं तो छीक वैसे वैसे कॉंग्रस पार्टी उनके बचाव में उतर आ रही है कुल मिलाकर 13 देसंवर 2023 का ये संसत कांड साबित करता है कि ये सामाने मामला नहीं है और इसके बीचे कोई बड़ा मास्टर माइंड जरूर है जिसने कि इन सभी लोगों को मोहरे की तरह इस्तिमाल किया है कि ये सामाने मामला नहीं है